Hello friends, welcome on my YouTube channel. जैसा हमने आपको बताया था कि 25 मार्च से स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो जाएगी जिन स्टूडेंट का वेरीफाई हो गया है, ठीक वैसा ही हुआ, स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो गई है। हमारे पास एक स्टेटस है, अभी हम उसको आपको दिखाएंगे कि स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो गई है और लॉगिन करके आपको दिखाएंगे कि कितनी स्कॉलरशिप उनकी आई हुई है, माइनॉरिटी कैंडिडेट हैं। स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो गई है और आपके मैसेज फ़ोन पर हो सकता है ना जाए, लेकिन आपको जो है अपना अकाउंट चेक करते रहना है प्रॉपर। और स्टेटस में भी अभी देखेंगे कि वहाँ पे कितना शो कर रहा है स्कॉलरशिप की कितनी शिफ्ट में आई हुई है कि नहीं आई हुई है, ये सारी बातें जो है अभी हम जान लेते हैं। और एक बार अपना ज़रूर जो है अकाउंट चेक कर लीजिए स्कॉलरशिप का, किसमें स्कॉलरशिप आई हुई है। हालांकि आधार कार्ड से लिंक है तो हो सकता है कि आपके जो है दूसरे अकाउंट में भी स्कॉलरशिप आई हो, ज़रूरी नहीं कि आप जो अकाउंट दिए हैं उसी में स्कॉलरशिप आए। तो आइए हम स्टेटस को देख लेते हैं। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हैं बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल अपडेट के लिए। ये देखिए स्टेटस रहा 25/3/2023 का, आज का ही स्टेटस है। और यहाँ पे माइनॉरिटी कैंडिडेट हैं, ये माइनॉरिटी कैंडिडेट हैं, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। हमने आपको बताया था कि minority SC ST and general candidate की स्कॉलरशिप पहले आती है। आपको यहाँ देखना पड़ेगा, इनका भी है U I D never enable for DBT and beneficiary has been credit based on account. तो ये समस्याएं इनके में भी थी, लेकिन ये बाद में अपना सही करवा लिए थे। तो वेरीफाइड बाय बैंक हो गया था और इनका जो वेरिफिकेशन का जो डेट था वो ग्यारह एक दो हज़ार तेईस, तो इलेवन जनवरी इनका वेरिफिकेशन की जो डेट थी वो डिस्ट्रिक्ट से थी। तो इनकी स्कॉलरशिप आज आई हुई, जिनका डिस्ट्रिक्ट से वेरिफिकेशन लेट हुआ होगा उनकी स्कॉलरशिप थोड़ा दो तीन दिन लेट आएगी, लेकिन स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो गई है। और ये स्टूडेंट हैं देखिए फ्रेश, तो ये फ्रेश कैंडिडेट हैं, मतलब अभी ये फर्स्ट ईयर में है, तो फ्रेश कैंडिडेट की स्कॉलरशिप आना यहाँ पे देखिए स्टार्ट हो गई है। स्कॉलरशिप का आइए हम देख लेते हैं इनकी कितनी स्कॉलरशिप आई हुई, इसका भी हमने स्क्रीनशॉट मंगवाया है तो आपको दिखा देते हैं। स्कॉलरशिप फ्रेश कैंडिडेट हैं और इनकी फ़ीस लगभग लगी थी उनतीस हज़ार के आसपास। तो आपको हमने बता दें माइनॉरिटी जो कैंडिडेट होते हैं इनकी स्कॉलरशिप थोड़ा दो तीन हज़ार रुपये ज़्यादा ही आती है। यहाँ पे देखिए ये इनका जो है बैंक अकाउंट, हालांकि प्राइवेसी के मद्देनज़र रखते हुए जो है थोड़ा सा हाइड कर दिया है क्योंकि कॉपीराइट की इन्फॉर्मेशन यहाँ तमाम लग जाती है। यहाँ पे fund transfer within S B I, यहाँ पे देखिए लिखा है पच्चीस तीन दो हज़ार तेईस इकतीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपया। जी हाँ, आप देख रहे हैं इकतीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपया इनके खाते में जो है आज शाम को भेज दिया गया। और ये हमको थोड़ा अवगत कराएं लेट जो है, तो इकतीस हज़ार रुपये आ गए हैं इनके अकाउंट में, बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास इनके अकाउंट में आ गए हैं। तो स्कॉलरशिप आप लोग भी चेक करते रहिए, स्कॉलरशिप जो है आना स्टार्ट हो गई है। और आपको दिखा दें कि यहाँ करंट स्टेटस में नहीं शो कर रहा है, क्योंकि करंट स्टेटस में बहुत लोगों का नहीं शो कर रहा है। जिनका शो कर रहा है उनके लिए थोड़ा ठीक है, जिनका नहीं शो कर रहा है तो करंट स्टेटस ही ना देखते रहें, अपना अकाउंट भी प्रॉपर चेक करें। तो स्कॉलरशिप के बारे में अपडेट रही, स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो गई है, क्योंकि इधर थोड़ा मामला वेरिफिकेशन का चल रहा था, तो 25 तारीख से आज से स्कॉलरशिप आना स्टार्ट हो गई, जैसा हमने आपको बताया था। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।